जब क्राइम पर, करप्शन पर और कम्युनलिज्म पर हमारा ज़ीरो टॉलरेंस की नीति है तो करप्शन के तो साक्षात प्रमाण है तेजस्वी यादव।
जो आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष कहते हैं कि हम जो उनका शासनकाल था, उन्होंने आप लोगों को दंगा फ्री स्टेट दिया तो?
अब उनको दंगा की परिभाषा नहीं मालूम है। मैं विनम्रतापूर्वक कहना चाहता हूँ, कानून में दंगा किसको कहा जाता है? पाँच आदमी के बीच अगर बहस भी, विवाद भी हो गया, वह कानून के तहत दंगा में चिन्हित होता है। अब अगर जगता बाबू जी जैसे सीनियर लोग दंगा को सांप्रदायिक दंगा हुआ है क्या बिहार में? और वो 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 जुर्म आपने किया था कि भागलपुर के दंगे के कातिल को हेलीकॉप्टर से आप घुमा रहे थे।
नमस्कार, मैं विष्णु नारायण द Bihar mail के लिए पटना से। भले ही बिहार के भीतर विधानसभा चुनाव खत्म हो गए हों, एक नई सरकार चुन ली गई हो, मगर उसके बाद बावजूद जो सियासी समीकरण है वो बहुत स्पष्ट नहीं हो पा रहा है। अपोजिशन की जो भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो फिर से नीतीश कुमार को रिझाने में लग गई हैं। इन तमाम मसलों पर बातचीत करने के लिए भी हमारे साथ हैं पूर्व मंत्री और एमएलसी नीरज कुमार। राबड़ी जी का भी ऑफ़र आप लोगों तक पहुँचा है क्या?
देखिए, राष्ट्रीय जनता दल जनता का जनादेश लेने में असफल रहा। तो पुत्र के सत्ता वियोग की बेचैनी राष्ट्रीय जनता दल के नेताओं की ज़ुबान खोल दिया है। और इसका कारण साफ़ है कि जो विपक्ष के नेता माननीय TejashwiYadav प्रवासी पॉलिटिशियन बन गए हैं, उनका आप रूटीन जब देखिएगा तो अता पता नहीं मिलता है लोगों को। तो अपनी उपस्थिति कैसे दर्ज करेंगे? और ये साफ़ तौर पर जब हमने राष्ट्रीय जनता दल से गठबंधन तोड़ा था, उस समय क्या आरोप लगा था? करप्शन का। और हम लोगों ने कहा था कि उसको स्पष्ट करिए, तो क्या वो करप्शन के आरोप खत्म हो गए? क्या पटियाला कोर्ट में जो उनका दंडवत हो रहा है वो बंद हो गया? आखिर क्या मतलब इसका है? जब क्राइम पर, करप्शन पर और कम्युनलिज्म पर हमारा ज़ीरो टॉलरेंस की नीति है, तो करप्शन के तो साक्षात प्रमाण है तेजस्वी यादव। तो ऐसे सवाल पर जब हमारा कोई समझौते की नीति नहीं रही है, तो स्वाभाविक रूप से हम ऐसे जो भी कयास लगा जा रहे हैं वो आत्मघाती है उनके लिए, राजनीतिक आत्मघाती, और केवल अपनी उपस्थिति दर्ज करने के लिए कि हमारा प्रेजेंस है, कोई यह सवाल नहीं पूछे कि आपका बेटा कहाँ है, इसीलिए इस ढंग के बयान दे रहे हैं।
मगर जि, जितने उधर भी जो राबड़ी जी लगातार जिस तरीके की बातचीत करें, कह रहे हैं कि हमारे प्रदेश नेतृत्व जो है जाकर के खुद नीतीश कुमार से, उसके बाद जो पूर्व विधानसभा अध्यक्ष हैं उन्होंने भी बात कही कि अब जो है केंद्र की राजनीति में हम लोग भेजने की जो है बातचीत उनके लिए सुनी जा रही है, तो इसमें कोई दम दिलासा नहीं है।
माने उनके पैरवी पर हम जाएँगे, उनके पैरवी पर। अरे माननीय नीतीश कुमार जी के शासन व्यवस्था की दलाई लामा से लेकर बिल गेट्स से लेकर डॉक्टर अमर्त्य सेन से लेकर के देश के विभिन्न राजनेताओं ने माननीय नीतीश कुमार जी की प्रशंसा की है। ऐसा थोड़े कि हाईकोर्ट ने टिप्पणी किया कि जंगल राज है।
एनार्किज्म है। इसलिए माननीय नीतीश कुमार जी जनता दल यू के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं। हम अपनी पार्टी की भूमिका को जानते हैं। बार बार हम लोग स्पष्ट किए हैं कि हम उस दौड़ में नहीं हैं, हम अपनी राजनीति में अहमियत जानते हैं। हमको बिहार की जनता का सेवा करने का मौका मिला वो करें। और ये कौन लोग हैं? ये कौन लोग हैं? ये तो खुद किंग मेकर बन रहे थे लालू जी। तो आपका आपका नेता TejashwiYadav में कौन लाचारी है? मैंने फोर ट्वेंटी का आरोप होना, करप्शन का चार्ज होना ही। इसलिए ये ये मैं सीधे तौर पर कह रहा हूं कि चूंकि इनके नेता नेता राजनीतिक रूप से लापता रहते हैं तो अपनी उपस्थिति कैसे दर्ज करेंगे? इसी ढंग का बयान देकर करेंगे। आप परस्पर एक दूसरे का विरोध भी करते हैं कि इनका व्यक्तिगत बयान है, तो व्यक्तिगत बयान है तो पार्टी का बयान किसको माना जाता है?
मगर लॉ एंड ऑर्डर के मसले पर जिस तरीके से आप लोग अपनी पीठ थपथपाते रहते हैं, ऐसा नहीं लगता कि नीतीश कुमार का पहला कार्यकाल, दूसरा, तीसरा और कार्य इस इस बीच लॉ एंड ऑर्डर का जो पूरा मसला है, क्राइम का जो पूरा मसला है, उसमें कहीं पकड़ ढीली हुई है आप लोगों की?
देखिए, समग्रता में देखने की जरूरत है। आप 2006 का बिहार अगर देखना चाहते हैं तो 118 नरसंहार का बिहार था। पटना के बगल नौबतपुर में गांव में लोग नहीं जाते थे। आज किसी गांव में दो बजे रात में भी लोग निकलने में भय नहीं रहता है लोगों को। आपराधिक घटनाएं, जनसंख्या का अनुपात देख लीजिए, प्रति लाख जनसंख्या पर हम क्राइम का रेट देख लीजिए तो बिहार निरंतर सुधार की ओर। लेकिन चूंकि 118 नरसंहार के दौर से भाई उस समय तत्काल में क्या हुआ, पंचायती राज में आरक्षण और कानून के राज ने बिहार में शांति स्थापित कर दिया। आज भी वही कायम है, आज भी वही कायम है। किसी गांव में किसी भी व्यक्ति को डर नहीं लगता है गांव से निकलने में। कानून के राज का परिभाषा ही कानून अपराध का उन्मूलन नहीं होता है, बल्कि यह होता है कि वंश जाति से ऊपर उठकर कानून स्वतंत्र तरीके से अपना काम करे, वो काम कर रहा है।
मगर जो आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष कहते हैं कि हम जो उनका शासनकाल था उन्होंने आप लोगों को दंगा फ्री स्टेट दिया, तो
अब उनको दंगा की परिभाषा नहीं मालूम है। मैं विनम्रतापूर्वक कहना चाहता हूं, कानून में दंगा किसको कहा जाता है? पांच आदमी के बीच अगर बहस भी विवाद भी हो गया, वह कानून के तहत दंगा में चिन्हित होता है। अब अगर जगता बाबू जी जैसे सीनियर लोग दंगा को सांप्रदायिक दंगा हुआ है क्या बिहार में? और वो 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 जुर्म आपने किया था कि भागलपुर के दंगे के कातिल को हेलीकॉप्टर से आप घुमा रहे थे। ये पाप आपने किया है इस बिहार की राजनीति में, माननीय नीतीश कुमार जी ने नहीं किया है। और दंगा जरा हमको बताए ना, उनके कार्यकाल में कितना जगह कर्फ्यू लगता था? एक नवादा की घटना को छोड़ देता इस पंद्रह साल के सोलह साल की घटना में एक नवादा में तत्काल में कर्फ्यू लगाया गया। अब दंगा की परिभाषा अगर नहीं मालूम है जगता बाबू को तो हे प्रभु इन्हें माफ कर दो, ये नहीं जानते कि कौन सा अपराध कर रहे हैं।
मगर इस बीच जैस जिस तरीके से आप लोगों की पार्टी के एमएलए को अरुणाचल प्रदेश में तोड़ा गया और उस पूरे प्रकरण को जिस तरीके से कि आप लोग जिस गठबंधन में हैं, असहज हैं, केसी त्यागी भी जब मीडिया के सामने आए तो वो क्षोभ व्यक्त कर रहे थे। मीडिया के माध्यम से क्या संवाद बीजेपी और जदयू के बीच में कुछ कमा है क्या?
नहीं, ये ये मैं, ये इसमें मेरी कोई भूमिका भी नहीं है, मैं कोई टिप्पणी भी नहीं। इसमें पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता ने अपनी भावना को व्यक्त कर दिया। पार्टी की राष्ट्रीय परिषद की बैठक में विमर्श हुआ है और एनडीए बिहार में अटूट है। सात निश्चय पार्ट टू पर काम शुरू हो गया है, जिसका एहसास बिहार की जनता को हो रहा है।
मगर जिस तरीके से झटपट में आप लोगों की पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बदले, किसी को कानों कान खबर नहीं पहुँची और राष्ट्रीय अध्यक्ष बदल गए, प्रदेश कार्यकारिणी की भी बैठक, क्या प्रदेश के स्तर पर भी कोई नेतृत्व में बदलाव होने वाला है?
देखिए, पार्टी का संगठनात्मक ढांचा होता है। हमारी पार्टी के कार्यकारिणी की बैठक हुई, राष्ट्रीय परिषद की कार्यकारिणी का, उसके पहले राष्ट्रीय पदाधिकारियों की बैठक होती है, तो प्रदेश में भी यह बैठक है। तो बैठक की कार्यसूची तो वह तय करेंगे ना, उस कार्यसूची में क्या है नहीं है, हम लोग कोई भविष्यवक्ता नहीं है, इस पर कोई टिप्पणी करने का मुझे अधिकार भी नहीं है।
बहुत शुक्रिया हमारे साथ बातचीत करने।